गुड इवनिंग प्यारे छात्रों, बहुत बहुत गुड इवनिंग। कक्षा नौ की NCERT मैथ आपकी शुरू हो चुकी है। बहुत से बच्चे हमारे साथ जुड़ चुके हैं, उनके कमेंट हमें दिख रहे हैं, जैसे कि सुजीत विक्टर, राहुल यादव, अनुपम, पंकज, रवि शंकर और तमाम बच्चे जुड़े हैं, आसिम खान जी जुड़े हुए हैं और कमेंट सभी मुझे दिख रहे हैं, राजन गौड़। तो जो डेली जुड़ते हैं उनके नाम हम ज़रूर बोलते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर आठ देखिए, एक्सरसाइज 12.2 NCERT मैथ कक्षा नौ। देखिए बच्चों इसमें क्या कह रहा है? आ, कह रहा है कि फर्श पर एक फूलों का डिजाइन 16 त्रिभुजाकार फाइलों से बनाया गया है। मतलब फर्श पर ज़मीन पर एक त्रिभुज के द्वारा मतलब त्रिभुजाकार टाइल बनाया गया है। आपने देखा होगा अक्सर टाइल्स पे फूल वूल बने रहते हैं, है ना, जो कि आपको इस फिगर में दिख रहा है, क्वेश्चन में दिख रहा है ना। कह रहा है जिनमें से प्रत्येक की जो भुजाएं हैं वो नौ, अट्ठाईस और पैंतीस सेंटीमीटर हैं। आकृति दी गई है, इसमें अगर आप ध्यान दो तो इसके एक पंखुड़ी में लिखा गया साइड में, देखो अट्ठाईस, पैंतीस, नौ जो है ये सब लिखा गया एक पंखुड़ी में, अगर आप ध्यान से देखो तो लिखा है ना। कह रहा है कि इन टाइलों को पचास पैसे प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर की दर से अगर पालिश करवाना है तो उसका चार्ज कितना होगा, ये आपको फाइंड करना है। ठीक है, देखो बाबू बहुत ही सिंपल है, आसान है। हम एक काम करते हैं, इसमें सोलह टाइल दी गई है तो हम सोलह टाइल ना बना करके एक ही टाइल का सब कुछ निकाल लें, और अगर हम एक टाइल का सब कुछ निकाल लें और उसको सोलह से गुणा कर दें तो हमें सोलह टाइल का मिल जाएगा ना। तो हम क्या करेंगे, पहले एक टाइल यहाँ फिगर बनाएंगे, उसका एरिया निकालेंगे और उसके बाद जितना एरिया आएगा उसको सोलह से गुणा कर देंगे, क्योंकि सिक्सटीन टाइल है टोटल, और टोटल सभी का जितना एरिया आ जाएगा उसको पचास पैसे की दर से गुणा करके टोटल खर्चा निकाल लेंगे। चलिए दिखाता हूँ। आइए सबसे पहले फिगर बना लेते हैं। इधर साइड में आपको दिख रहा है, तो देखो बच्चा फिगर इसका ऐसे ही कुछ है बाबू, हम्म क्लियर हो रहा है ना। आ, फिगर इसका ऐसे ही कुछ है, ये ऐसा ही कुछ है ना, जिसमें ये अट्ठाईस है, ये नौ है और ये पैंतीस सेंटीमीटर है, ये माना गया है और उसमें दिया गया है। तो हम एक काम करेंगे, सबसे पहले हम, जैसा कि अभी मैं बता चुका हूँ वही बात आप एक बार फिर से सुन लो, सभी सोलह टाइल की भुजाएं आपस में बराबर हैं। सभी सोलह टाइल की भुजाएं लिख लो, चाहे नीचे लिखो, चित्र बना के नीचे लिखो, सभी सोलह टाइल की भुजाएं आपस में बराबर हैं, इसलिए हम सिर्फ एक टाइल का क्षेत्रफल निकालकर उसे सोलह से गुणा करेंगे और इस तरह से हम सभी सोलह टाइल का क्षेत्रफल प्राप्त कर लेंगे। ठीक है? इतना करने के बाद आप क्या लिखोगे? यहाँ ऊपर लिखो, अतः एक टाइल का क्षेत्रफल बराबर, यहाँ पे ध्यान दीजिए ये सभी अलग-अलग साइड हैं, इक्वल नहीं है, तो हम लगाएंगे हीरोन सूत्र, आप लोग पढ़ चुके हैं। देखो बच्चों, इसमें हीरोन सूत्र लगाने के लिए बाबू इसमें आपको यस पता होना चाहिए, हाँ, अर्ध परिमाप मालूम होना चाहिए, तो साइड में हम अर्ध परिमाप फाइंड कर लेंगे। तीन भुजाएं हैं, मान लो पहली पैंतीस है, दूसरी अट्ठाईस है, तीसरी नौ है, बटा दो, इनको सबको जोड़ लो, नौ आठ सत्रह, सत्रह पाँच बाईस, हासिल दो, तीन दो पाँच दो सात, बराबर छत्तीस सेंटीमीटर। यानी अर्ध परिमाप कितना आ गया भैया? थर्टी सिक्स सेंटीमीटर आ गया बाबू। ठीक है, क्लियर। यस की जगह पर यहाँ पर हम थर्टी सिक्स पुट करेंगे, थर्टी सिक्स, यहाँ पर थर्टी सिक्स माइनस ए, ए को मान लो पैंतीस पहली भुजा, फिर thirty six minus B, B मान लो अट्ठाईस, फिर थर्टी सिक्स माइनस नाइन यानी सी वाला। आगे मल्टीपल करते जाओ फटाफट, तो thirty six into one into, इसको घटाओगे तो कितना आएगा आठ, इसको घटाओगे तो कितना आएगा सत्ताईस। देखो इनका वर्गमूल करना बाबू, ठीक है, क्या करना है इनका अब वर्गमूल करना है, थोड़ा छोटे में आ जाएंगे। देखो छत्तीस का हम लिख सकते हैं क्या, छः गुणे छः लिख सकते हैं ना, इसका वर्गमूल निकल जाएगा। इसमें देखो दो गुणे दो कर सकते हैं, कुल मिला करके मैं आपको डिटेल में दिखाऊं तभी आप समझ पाओगे। छत्तीस को छः गुणे छः कर लिया, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। आठ को हम लिख सकते हैं दो गुणे दो गुणे दो, और देखो इसमें थोड़ा सा मुझे फिगर मिटाना पड़ेगा, मिटा दूं? चित्र में मिटा दे रहा हूँ, टेंशन मत लेना, फिर बना लेना। चलो आ, क्योंकि गड़बड़ कर रहा है, जगह नहीं आ रही। समझो समझो, केवल मतलब समझो। छत्तीस को मैंने छः गुणे छः लिख दिया। आठ को देखो बाबू मैं ऐसा लिख सकता हूँ, सत्ताईस को मैं तीन त्रिक का नौ त्रिक सत्ताईस ऐसे लिख सकता हूँ। इसका एक जोड़ा बन गया छः का, दो का भी एक जोड़ा बन गया, तीन का भी एक जोड़ा बन गया। अगर आप ध्यान दो तो इसमें दो, तीन और छः, ये तीन बाहर निकल जाएंगे, एक दो वाले जोड़े से, एक तीन तीन वाले से, एक छः छः वाले से। इसमें एक दो बच रहा है, एक तीन बच रहा है, तो बेटा ये छः अंदर में बच रहा है। फाइनल में दो तिहाई छः छक छत्तीस, छत्तीस अंडर रूट छः, ये आपका आंसर हो रहा है। यहाँ पे रूट सिक्स का वैल्यू टू पॉइंट फोर फाइव आएगा लगभग में, कितना आएगा? टू पॉइंट फोर फाइव।
अंडर रूट छः का आप वर्गमूल निकाल सकते हो भाग विधि से, इनका गुणा कर लोगे 88.2 समथिंग आएगा सेंटीमीटर का स्क्वायर। ये आपका आ गया एक टाइल का क्षेत्रफल, ठीक है। अब आपको ये कैलकुलेशन आना चाहिए वर्गमूल घनमूल, इतना तो फास्ट आपका होना ही चाहिए। नहीं आता है तो कमेंट करके बताना, आप इसके लिए बेसिक मैथ देख सकते हो PVRstudy में, जिसमें आपको वर्गमूल घनमूल निकालना ये सब सिखाया जाता है, ठीक है बेटा। तो इसे फट से नोट कर लो जल्दी से। एक बात और बता दें, जिनको बेसिक मैथ नहीं आती, स्क्रीन पे आप देख रहे हो ना, ये कक्षा 10 तक का पूरा कोर्स इस तरह से मिलता है। अगर आप चाहो तो इसे ज्वाइन कर सकते हो, मात्र इस समय 400 और 500 में आपको मिल रहा है, जिसमें ये सारे कॉन्सेप्ट बिल्कुल आपको फास्ट करा दिए जाते हैं, आप जल्दी से जल्दी कैलकुलेशन कर सकते हो, ठीक है। तो ये कोर्स भी आप ले सकते हो जल्दी ही। ओके, आगे बढ़ा जाए, चलो। अब क्या करना है, अब हमें क्षेत्रफल मिल गया एक टाइल का, अब हम 16 टाइल का क्षेत्रफल निकाल लेंगे इस तरह से, ऊपर लिखो, इसलिए 16 टाइल का क्षेत्रफल बराबर 16 टाइल का क्षेत्रफल के लिए आप क्या करोगे, 16 से इनको गुणा कर लोगे, ठीक है, लिख लो, इसलिए 16 टाइल का क्षेत्रफल बराबर इसको गुणा कर लोगे तो one four one one point two something आएगा ना, ऐसे आएगा ना, सेंटीमीटर स्क्वायर। ये क्या आ गया, 16 टाइल का क्षेत्रफल आ गया, एरिया आ गया। आप गुणा करना जानते हो ना, सिक्सटीन टू जा थर्टी टू का टू, तीन बचा, सिक्सटीन एट जा वन फोर्टी फोर और थ्री एट कर दोगे कितना आ जाएगा, मल्टीपल करके देखो, हम्म आ जाएगा ना, ठीक है। तो अब ये कर लिए, अब लिखो सोलह टाइलों पर खर्च, सोलह टाइलों पर खर्च। देखो भैया पचास पैसे प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर ये कहा है खर्चा लगेगा, कहा है ना। तो ये बताओ मुझे, इधर साइड में एक चीज समझ लो छोटा सा, क्योंकि एक रुपया बराबर सौ पैसा, ये तुम्हें सबको पता है, और इसलिए एक पैसा बराबर एक बटा सौ रुपया ना, तो इसलिए पचास पैसा बराबर कितना हो जाएगा, अब पचास गुणे एक बटा सौ रुपया, यानी पचास पैसे में एक बटा दो रुपया। बोलो पचास पैसा में एक बटा दो रुपया ना, यानी आधा रुपया ना। बोलो पचास पैसा का मतलब आधा रुपया होता है ना, होता है। तो हम एक काम करेंगे, इसको रुपया में हम लोग निकालेंगे जो आंसर आएगा, इसलिए इसे हम आ, क्या करेंगे भैया, एक बटा दो से गुणा करेंगे, डायरेक्ट रुपए में आंसर आएगा, पैसे में नहीं। अगर पचास से करोगे तो फिर पैसा में आएगा, रुपये में आ जाएगा ऐसे, ठीक है। इनको काट लो, दो सते चौदह, दो फिर जीरो, दो पंचे दस पॉइंट दो आएगा, कितना आएगा, छः आएगा ना, हाँ आएगा ना, सिक्स, यानी सात सौ पाँच दशमलव इतना रुपया, सात सौ पाँच रुपये साठ पैसा। कैसे देखो कुछ लोगों को कंफ्यूजन हो रहा होगा, तो देखो बेटा ये यही है का ये पॉइंट टू है ना, इनको भाग कर लो अगर आप, ये चौदह है, ग्यारह पॉइंट टू, दो से भाग करोगे, देखो दो सते चौदह, ये घटाने पूरा पूरा कट गया, ज़ीरो आ गया ना। आप ऊपर से वन उतारोगे भाग जाएगा नहीं, ऊपर ज़ीरो उठाओगे फिर वन उतारोगे, अब पाँच बार जाएगा, दस आया घटाओगे एक आया। अब देखो दशमलव इधर सब खत्म हो गया, अब उधर का गिनती बची, इसलिए यहाँ दशमलव बढ़ा के ज़ीरो उतारोगे, दो छंग बारह, हाँ लेकिन दो छंग बारह कितना हो जाएगा, ज़्यादा हो जाएगा ना, क्यों भाई? ज़ीरो यहाँ तो आपने घटा लिया, ठीक है, एक आया था, ऊपर से आप दो उतारोगे ना बाबू, अब सही है। तो ये होता है, किसी को कोई डाउट है तो बताओ, नहीं ना? इस तरह से आपका ये क्वेश्चन खत्म होता है और इसी के साथ आपका ये चैप्टर पूरा का पूरा खत्म हो गया, जिसका नाम था हीरोन का सूत्र। हीरोन का सूत्र अध्याय खत्म हुआ। बाबू इसमें एक क्वेश्चन है, नाइन वाला बहुत आसान है, आप लोग इसे घर से कर लेना, ये होमवर्क है, बहुत ईजी है, नहीं आएगा कमेंट करना, मैं बताऊंगा, ठीक है। तो आपका एक्सरसाइज 12.2 खत्म होता है, इसी के साथ आपका चैप्टर 12 भी खत्म हो गया। अगला चैप्टर 13 नंबर आप पढ़ोगे अगली क्लास में, जिसका नाम है पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन, ठीक है। आयतन वगैरह आप पढ़ोगे अगली क्लास में। कुछ भी कहना है कमेंट करके बताइए, निसंकोच, टेंशन मत लीजिए। इस तरह की बड़ी बड़ी क्लास के लिए PVRstudy ऐप डाउनलोड करें, आज ही ज्वाइन करें और फुल कोर्स देखें मात्र दो महीने में। Thank you.